दिवाली का तोहार नजीक है और रोशनी के इस्तोहार को हमारे देश में बड़ी धूमदाम से बनाया जाता है लोग इस्तोहार पर जितना पसंद मिठाईयां बाटना सासरावट करना करते हैं वहीं बच्चों को उतना ही पसंद पठा के फोन न होता है लेकिन देश के कई इलाकों में पहले से इतना प्रदूशन बढ़ गया है कि लोगों को सास लेने में परिशानी हो रही है और वहीं पठाकों के दुएं से सेहत और बिगड़ सकती है पठाकों का दुएं दरसल प्रदूशन से भी जादा खतरनाक होता है और यह दुएं इतनी जादा मात्रा में होता है कि यह सीधा आपके लंग्स और सांस के नली पर असर डालता है वहीं इसमें मौझूद खतरनाक केमिकल्स आपके लंग्स पर लंबे समय तक असर छोड़ते हैं जिने पहले से सांस संबंदी विमारियां उनके लिए पठाकों का दुए वैसे ही खतरनाक होता है ऐसे में अस्तमा ब्रॉंकाइटिस के मरीजों को सांस लेने में परशान ही आना शुरू हो जाता है वहीं बच्चे भी खांसी का शिकार हो जाते हैं प्रदूशन एक नहीं कहीं तरीके से सिहत को नुकसान पहुचाता है दुए सबसे पहले लंक्स पर असर करता है दुए में मौझूद खतरनाग केमिकल्स लंक्स में जाते हैं और इंफेक्शन करते हैं पठाकों के दुए में मौझूद पार्ट्री कुलेट मैटर, लंक्स में इंफेक्शन करने के साथ साथ अस्थमा, वरॉंकाइटिस और क्रॉनिक, अब्स्रिक्टिव पल्मरोरी डिजीज यानि COPD कर सकते हैं पठाकों के दुए में मौझूद कुछ रसायन कैंसर के खत्रे को भी बढ़ा सकते हैं पठाकों के दुए में मौझूद रसायन नियूरोलोजिकल समस्साय भी पैदा कर सकते हैं जिससे सिर्दर्द का कारण हो सकता है अगर आप पठाके जलाना भी चाते हैं तो कोशिश करें कि पॉलूशन फेलाने वाले पठाको की जगा ग्रीन पठाके जलाने की कोशिश करें यह प्राइस बेहाना कि थोड़े मह subject जरूर होते है लेकिन पर्यावरनल के लिए बहतर होते हैं ये पटाके जलने पर रोशनी और आवास करते हैं, इनसे ज़्यादा धुआ निकलता और ना ही ज़्यादा प्रदूशन फैलता है ये बच्चों और बड़ों दोनों की सहत को ज़्यादा नुकसान भी नहीं पुचाते वहें एक्सपर्ट का मानना है कि कम जगह में और जादा भीड़ वाली जगह में पटाके फोड़ने से भी सहत को नुकसान पहुचता है कम जगह की बज़े से आप पटाकों के आसपास ही खड़े रहते हैं जिससे पटाका जलते ही सारा धुआ आपके शरीर में चला जाता है वहीं खुली जगा में पठाके जलाने का फायदा ये होता है कि आप दूर रहकर पठाके जलाते हैं जिससे पठाकों का दुआ सीधा आपके अंदर नहीं जाता इसलिए कम जगए की बज़ाए खुली जगा में पठाके जलाना अच्छा माना जाता है वहीं सुरक्षा के लिहाज से भी खुली जगा पर पठाके जलाना जादा सुरक्षित माना जाता है वैसे दिवाली रोश्णी का तोहार है इसलिए समझदारी दिखातो है पठाके फोनने और प्रदूशन बढाने की बजाए आप इस तोहार को दिये जला कर सेलिबरेट करेंगे तो ये स्वास्ते और वातावरन दोनों के लिए अच्छा होगा क्योंकि तोहार एक दिन का है लेकिन इससे फैलने वाला प्रदूशन आपकी सेहत पर सालों साल तक असर डाल सकता है इसलिए रोशनी के इस तोहार को रोशनी बना कर ही बनाए फिलाल इस खबर में इतना ही आप अन्य खबरों के ले देखते रहिए टीवी नार भातवर्श